दोस्तों सबसे पहले तो आप लाइव प्रूफ देख लो, HDFC Bank की तरफ से मुझे लोन का ऑफर मिला है पूरे तीस हज़ार रुपये तक का। यहाँ पर आप देखेंगे बारह महीने से लेकर साठ महीने तक के लिए हम ये लोन ले सकते हैं और जिसका इंटरेस्ट देखने को मिलेगा one point four nine percent per month. अगर हम इसे एनुअली बात करेंगे तो seventeen point eight eight percent यानी कि अट्ठारह परसेंट से भी कम का हमारा ब्याज है। तो ऐसे में अगर आपको कम से कम ब्याज पर पैसा लेना है तो दोस्तों आपको बैंक से लोन लेना पड़ेगा। अक्सर लोग करते क्या है कि बहुत सारी एनबीएफसी ऐप पर जाते हैं, लोन के लिए ट्राई करते हैं, वहां पर लोन आपको बहुत ज़्यादा महंगा पड़ता है। दोस्तों यहाँ पर आपका डेढ़ परसेंट पर मंथ का भी ब्याज नहीं पड़ा, कम का ही पड़ा। और अगर आप किसी दूसरी ऐप पर जाते हैं, एनबीएफसी से डायरेक्ट लोन के लिए अप्लाई करते हैं तो आपका ब्याज तीन परसेंट, चार परसेंट, पाँच परसेंट पर मंथ जाता है। तो अगर आपको सस्ता लोन लेना है तो ये वीडियो आपके लिए शानदार हो सकती है। हर एक व्यक्ति को यहाँ पर लोन मिल सकता है। कैसे मिलेगा कंप्लीट तरीका समझाऊंगा, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। अब दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं, यहाँ पर जो हमें लोन का ऑफर मिला है वो मिला है दोस्तों तीस हज़ार रुपये मैक्सिमम और कम से कम दस हज़ार रुपये यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। और दस हज़ार रुपये भी दोस्तों हम मैक्सिमम साठ महीने यानी कि पाँच साल तक के लिए ले सकते हैं। और जिसकी जो ई एम आई जाएगी दोस्तों वो दो सौ तिरपन रुपये जाएगी, यानी कि दो सौ तिरपन रुपये की ई एम आई पर पूरे यहाँ पर पाँच साल तक के लिए हम लोन ले सकते हैं दस हज़ार रुपये। यहाँ पर आपके सामने है साठ महीने तक के लिए। तो दोस्तों ये जो लोन है जो कि दस हज़ार से लेकर तीस हज़ार रुपये तक का मिल रहा है, ये कैसे मिलता है और इसके साथ साथ यहाँ पर हमें कोई भी डॉक्यूमेंट देने की जरूरत नहीं है, कुछ भी देने की जरूरत नहीं है। बिना डॉक्यूमेंट के ये पैसा हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा और हम किसी भी बैंक में, किसी भी बैंक में इस पैसे को ट्रांसफर कर सकते हैं। लाइव प्रूफ मैं आपको इस लोन को लेकर दिखाऊंगा। अब मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों, अगर बैंक से आप लोन के लिए ट्राई करेंगे, बैंक में जाएंगे, वहां पर आपको लोन नहीं मिलेगा। तो बैंक से लोन लेने का सबसे अच्छा तरीका यही होने वाला है जो आज मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद आपको instant loan मिलेगा। अब दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, इस लोन को अप्लाई कैसे करना है सबसे पहले वो देख लें। तो इसका जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स बॉक्स में मिल जाएगा। इस पोर्टल पर आप आ जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर मैं दोस्तों आपको लोन अप्लाई करके दिखाता हूँ। अभी यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों आपके सामने ये HDFC Bank का पोर्टल दोस्तों मैंने ओपन किया है, मैंने रिफ्रेश कर दिया। ये आपके सामने लाइव प्रूफ मैं लोन अप्लाई करके दिखाऊंगा। अब यहाँ पर आपको दो तीन चीज़ें देखने को मिलेंगी। अब ये क्या देखने को मिलेगा दोस्तों, सबसे पहले देख लें। यहाँ पर आपके सामने है enter your registered mobile number. तो एक तो आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना है और नीचे आपको देखने को मिलेगा last four digit of your credit card number, यानी कि आपके पास एक HDFC Bank का credit card होना बहुत जरूरी है। जैसे कि मेरे पास दोस्तों ये HDFC Bank का credit card है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपके सामने देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों अगर आपके पास ये HDFC Bank का credit card नहीं है तो भी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ये HDFC Bank का credit card आपको कैसे मिलेगा वो तरीका भी मैं आपको बताऊंगा। तो उससे पहले हम यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई करेंगे। अब दोस्तों अगर आपको बैंक से लोन लेना है और आपको ऐसे लोन नहीं मिल रहा है तो फिर आपके पास एक credit card होना बहुत जरूरी है।
HDFC bank का कोई भी credit card आपके पास है, आपको लोन मिल जाएगा। पर जैसे कि मैंने आपको बताया, आपके पास अगर credit card नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं है। credit card कैसे बनेगा, credit card का जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां पर आप घर बैठकर फ्री में ये credit card बनवा सकते हैं और उसके बाद आप एक से लेकर दो महीने के बाद जो है इस लोन को यहाँ से ले सकते हैं। तो सबसे अच्छा तरीका है कि HDFC bank का एक credit card आप बनवा लें और उसके बाद आप लोन के लिए अप्लाई करें। इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि इन फ्यूचर भविष्य में कभी भी आपको लोन की जरूरत पड़ेगी तो भाई सबसे सस्ते ब्याज दर पर बिना डॉक्यूमेंट के आपको लोन मिल जाएगा। अभी लोन के लिए अप्लाई कैसे करना है सबसे पहले देख लें। यहाँ पर मैं अपना मोबाइल नंबर डालूंगा, उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा फोर डिजिट जो है कार्ड नंबर, वो मैं यहाँ पर डालूंगा। उसके बाद तीन जगह आपको ऑप्शन देखने को मिलेंगे, इस पर मैं टिक लगाऊंगा और उसके बाद व्यू लोन एलिजिबिलिटी पर क्लिक करूंगा। उसके बाद नीचे आऊंगा, यहाँ पर टिक लगाऊंगा। अब यहाँ पर हमारे सामने जो है कुछ डिटेल आती है कि यहाँ पर इनकी कुछ टर्म एंड कंडीशन है, उनको आप पढ़ लेंगे एक बार यहाँ पर। तो नीचे आएंगे, यहाँ पर आने के बाद दोस्तों स्क्रॉल करेंगे, I agree click पर क्लिक करूंगा। उसके बाद फिर से यहाँ पर सेकंड वाले ऑप्शन पर टिक लगाएंगे। इनकी फिर से आपको जो है कुछ टर्म एंड कंडीशन देखने को मिल गई है, ठीक है। इन टर्म एंड कंडीशन को एक बार आप देख लेंगे, थोड़ा स्क्रॉल करेंगे नीचे, I agree पर क्लिक करूंगा। उसके बाद आपके सामने एक और ऑप्शन है, इस पर मैं क्लिक करूंगा। अब दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे आपको बताया गया है कि भाई यहाँ पर आपको सिंपल तीन स्टेप देखने को मिलेंगे। नंबर एक है provide registered mobile number with HDFC bank and last four digit of credit card number. मतलब एक ऐसा मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको देखना देना है जो आपका HDFC bank में रजिस्टर्ड हो, ठीक है। अगर आपके पास credit card है HDFC bank का तो ऑलरेडी वो रजिस्टर्ड हो ही जाता है। नीचे देखने को मिलेगा we will send OTP verification, एक ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर आएगा। उसके बाद है व्यू योर लोन ऑफर, उसके बाद आपको लोन का ऑफर मिल जाएगा, आप उस लोन के ऑफर को देख सकते हैं। उसके बाद फिर से आपके पास जो है एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को जो है आप यहाँ पर इनपुट करेंगे और उसके बाद आपका जो बैंक अकाउंट है उसमें पैसा भेज दिया जाएगा। तो व्यू लोन एलिजिबिलिटी पर क्लिक करने से पहले मैं आपको बता दूं, यहाँ से लोन लेने से पहले यहाँ पर बताया गया है कि आपकी जो एज है वो 18 प्लस होनी चाहिए। तो दोस्तों ये credit card उन्हीं को मिलता है जिनकी एज 18 प्लस होती है, ठीक है। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। व्यू लोन ऑफर में मैं क्लिक करूंगा। अब यहाँ पर आपके सामने ये वाला ऑप्शन आ गया, मेरे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को मैं यहाँ पर डालूंगा। ओटीपी आ चुका है, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। ओटीपी वेरीफाई हो चुका है, आपके सामने है। अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दोस्तों, मेरा नाम आपको देखने को मिलेगा कैलाश सिंह। यहाँ पर आपको मेरा जो है credit card देखने को मिल गया यही वाला। और इसके साथ साथ थोड़ा सा नीचे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख लें दोस्तों, मेरे को जो है ना लोन की अमाउंट देखने को मिल गई। अब मेरे को मिली है दोस्तों यहाँ पर कि मैं जो हूँ यहाँ पर अपने credit card पर मैक्सिमम तीस हज़ार रुपये तक का लोन ले सकता हूँ। दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा रिक्वायर अमाउंट है, मैं यहाँ पर ठीक है दस हज़ार का लोन ले सकता हूँ, ग्यारह हज़ार, बारह हज़ार, तेरह हज़ार, चौदह हज़ार, पंद्रह हज़ार, मतलब दस हज़ार कम से कम है, मैक्सिमम तीस हज़ार रुपये है। और नीचे आप देखेंगे यहाँ पर हमें देखने को मिला है कि भाई हमारा जो यहाँ पर लोन का पीरियड रहने वाला है, ठीक है, ड्यूरेशन रहने वाला है, वो कम से कम बारह महीने है, उसके बाद चौबीस महीने है, छत्तीस महीने है, अड़तालीस महीने है और साठ महीने है। तो यानी कि तीस हज़ार रुपये की जो अमाउंट है ये मैं पूरे साठ महीने यानी कि पाँच साल तक के लिए लोन ले सकता हूँ। और जो कि मेरी ईएमआई जाएगी दोस्तों सात सौ साठ रुपये पर मंथ, सात सौ साठ रुपये। और मेरा ब्याज निकल कर आया one point four nine percent, जो कि पर एनम होता है, साल का निकल कर आता है सत्रह दशमलव अठासी परसेंट पर ईयर, ठीक है। और मेरी प्रोसेसिंग फीस जाएगी नौ सौ निन्यानवे रुपये। अब ऐसे ही अगर मैं दोस्तों यहाँ पर इस अमाउंट को दस हज़ार रुपये कर दूँ, यानी कि अगर मैं मान लो तीस हज़ार नहीं लेता हूँ, दस हज़ार लेता हूँ, तो दोस्तों मेरी जो ई एम आई जाएगी वो दो सौ तिरपन रुपये जाएगी और मेरा ब्याज रहेगा one point four nine percent. पर अगर मैं यहाँ पर दोस्तों इस टेन्योर को कम कर देता हूँ, पीरियड को मैं कम कर देता हूँ, तो बारह महीने के लिए मैं लेता हूँ तो मेरा ब्याज जाएगा one point six two percent और चौबीस महीने करता हूँ तो वन पॉइंट सिक्सटी परसेंट और यहाँ पर अगर मैं छत्तीस महीने के लिए करता हूँ वन पॉइंट फाइव सेवन परसेंट। मतलब जितना ज़्यादा समय के लिए मैं लोन लूँगा उतना ब्याज मेरा कम हो जाएगा और जितना कम समय के लिए मैं लोन लूँगा उतना ब्याज मेरा पड़ जाएगा। तो अभी आप यहाँ पर देखेंगे दोस्तों मैंने दस हज़ार रुपये यहाँ पर डाल दिए हैं, बारह महीने के लिए मैं लोन ले रहा हूँ। मेरी जो ई एम आई पड़ेगी वो नौ सौ चौबीस रुपये पड़ेगी, आपके सामने है। रेट ऑफ इंटरेस्ट one point six two percent है। अगर हम इसको देखेंगे दोस्तों साल के हिसाब से तो हमारा साल का पड़ा नाइनटीन परसेंट, नहीं कि नाइनटीन पॉइंट फोर फोर परसेंट है। ये दोस्तों उन्नीस परसेंट जो हमें ब्याज पड़ रहा है ना, ये बैंक से ही पड़ सकता है। आप कहीं पर भी चले जाएं, इससे सस्ता लोन आपको कहीं नहीं मिलेगा, सिर्फ बैंक से ही मिल सकता है। और यहाँ पर प्रोसेसिंग फीस नौ सौ निन्यानवे है। नीचे आप देखेंगे दोस्तों आपके सामने आ गया अमाउंट you will receive दस हज़ार रुपये है, टेन थाउजेंड है। अब यहाँ पर आपको कुछ और ऑप्शन देखने को मिलेंगे। कौन से ऑप्शन है कि भाई यहाँ पर है कि कोरियर डीडी रजिस्टर्ड एड्रेस, ठीक है, इसको आप छोड़ दें। नीचे वाले पे है transfer money to your non HDFC bank. तो आप नॉन HDFC bank यानी कि HDFC bank में अगर आपका खाता नहीं है तो उसमें आप इस पैसे को ले सकते हैं। कैसे लेंगे, यहाँ पर सेकंड वाले पर क्लिक करेंगे, उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर है enter your bank IFSC code. तो यहाँ पर आपका जो बैंक है उसका आईएफएससी कोड डालेंगे। मेरा जो बैंक है दोस्तों उसका आईएफएससी कोड डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखने को मिलेगा enter your bank account number, यहाँ पर आपको अपने बैंक का अकाउंट नंबर डालना है। उसके बाद फिर से देखने को मिलेगा री कंफर्म बैंक अकाउंट नंबर, फिर से अपना बैंक अकाउंट नंबर डालना है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ensure your transaction secure within transfer one rupees to at account और वैलिडेशन, मतलब उसके बाद एक रुपये की ट्रांजैक्शन आपके बैंक खाते में की जाएगी, ठीक है। और उसके बाद जब एक, उसके बाद आपको दो ऑप्शन देखने को मिलते मिलेंगे यहाँ पर, I agree to the key और नीचे है I agree to the term and condition. इन दोनों पर आपको टिक लगाकर जो है कंफर्म पर क्लिक करना होगा। तो मैं इस फील्ड को भर देता हूं, उसके बाद क्लिक करूंगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों मैंने अपना अकाउंट नंबर डाल दिया है यहाँ पर, ठीक है, मेरा एड्रेस आ चुका है। नीचे आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर मैं टिक लगाऊंगा, उसके बाद पूरी डिटेल देखने को मिल गई। अब दोस्तों जैसे ही मैंने यहाँ पर टिक किया, यहाँ पर आप देख सकते हो पूरी लोन की डिटेल देखने को मिल गई। अब लोन की क्या डिटेल है वो भी देख लें। यहाँ पर है दोस्तों कि लोन की जो अमाउंट है वो दस हज़ार रुपये है। इसके साथ साथ रेट ऑफ इंटरेस्ट मेरा नाइनटीन पॉइंट फोर फोर परसेंट साल का पड़ा पर एनम, और टोटल इंटरेस्ट जो लगेगा वो एक हज़ार बयासी रुपये लगेगा। यहाँ पर अदर फ्रॉड चार्जेस जो नौ सौ निन्यानवे रुपये हैं जिसे हम प्रोसेसिंग फीस कहते हैं। और नीचे आप आएंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि total amount to be paid बारह हज़ार इक्यासी रुपये, यानी कि दस हज़ार रुपये का लोन लेते हैं, बारह हज़ार इक्यासी रुपये की हमें रिपेमेंट करनी पड़ेगी। और ये पूरे एक साल तक के लिए हम लोन ले रहे हैं, ठीक है, पूरे एक साल तक के लिए। तो दस हज़ार के लोन पर एक साल के अंदर रिपेमेंट करेंगे, दो हज़ार इक्यासी रुपये ही एक्स्ट्रा पड़ा। अब देखो बारह महीने का लिए है, मंथली बेस है, अमाउंट ऑफ इंस्टॉलमेंट नौ सौ तेईस रुपये जाएगा, ठीक है। सब कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिल गया, यहाँ पर देख लेंगे। उसके बाद आप देखेंगे आपकी जो इंटरेस्ट है वो कितने का पड़ा वो भी देख लें। तो आपका जो पहला है दोस्तों वो देखेंगे आउटस्टैंडिंग दस हज़ार रुपये है, इसमें आपका जो ब्याज पड़ेगा दोस्तों वो यहाँ पर देखेंगे एक सौ बासठ रुपये, ठीक है। तो सब कुछ यहाँ पर निकल कर आया और लास्ट में दोस्तों हमारी जो ईएमआई है वो कम हो जाएगी और फोर्टी थ्री रुपये इंटरेस्ट पड़ेगा। मतलब पूरी डिटेल देखने को मिल गई। उसके बाद सब कुछ देखने के बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा प्री क्लोजर चार्ज जो है वो तीन परसेंट है। मतलब अगर आप इस लोन को लेते हैं और समय से पहले रिपेमेंट करते हैं तो तीन परसेंट की प्री क्लोजर चार्ज आपको देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सारी की सारी डिटेल जो है यहाँ पर आपको ऑलरेडी देखने को मिल गई। उसके बाद I agree पर आप क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको एक और नीचे ऑप्शन देखने को मिलेगा I agree, ठीक है। इस पर मैं क्लिक करूंगा और ये भी आपको देखने को मिल गया, यहाँ पर भी है। अब उसके बाद सब कुछ देने के बाद मैं यहाँ पर कंफर्म पर क्लिक करूंगा और जैसे ही कंफर्म पर क्लिक करूंगा दोस्तों मेरे बैंक खाते में एक रुपए की ट्रांजैक्शन की जाएगी। अभी लाइव प्रूफ आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख लें दोस्तों पंजाब नेशनल बैंक में एक रुपया हमारा जमा हो चुका है। इसका मतलब ये है कि बैंक की तरफ से ट्रांसफर कर दिया गया है एक रुपया और हमारा जो अकाउंट है वो वेरीफाई हो चुका है। अब उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर बताया गया है कि भाई अब जो दस हज़ार रुपये हमारे बैंक अकाउंट में जाएंगे उसके लिए HDFC bank की तरफ से ये कोड आया है, इसको मैं कॉपी करूंगा और कॉपी करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर मैं जैसे ही ओटीपी डालूंगा ये वाला और ओटीपी डालकर दोस्तों जैसे ही मैं कंफर्म करूंगा ये जो पैसे हैं ये जो लोन है मेरे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। मैं यहाँ पर कंफर्म पर क्लिक करता हूँ और आप देखेंगे दोस्तों आपके सामने मैसेज आ चुका है, कॉन्ग्रेचुलेसन your loan is approved, और मेरा अकाउंट नंबर देखने को मिल गया। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है यहाँ पर लोन ले सकते हैं। और नीचे आप देखेंगे दोस्तों ये जो दस हज़ार रुपये हमारे बैंक अकाउंट में भेजे गए हैं, नीचे देखेंगे कि please note after final bank check disbursal में भी अप टू फोर्टी एट आवर, यानी कि दोस्तों बताया गया है कि भाई ये जो पैसे हैं हमारे बैंक अकाउंट में जाने में मैक्सिमम अड़तालीस घंटे तक लग सकते हैं। तो आपको इसलिए यहाँ पर चिंता करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। पाँच दस मिनट के अंदर ये पैसा हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाता है। अब दोस्तों ये जो मैंने आपको कंप्लीट तरीका बताया है, लोन लेकर मैंने आपको दिखा दिया। HDFC Bank se loan लेने का सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि भाई आपके पास अगर एक credit card है ना तो उसके बाद आपको कोई भी डॉक्यूमेंट देने की जरूरत नहीं है। दो मिनट के अंदर आप जो है credit card की मदद से लोन ले सकते हैं। पर अगर आपके पास credit card नहीं है, टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा जहां पर आप HDFC credit card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एक हफ्ते के अंदर ये credit card बनकर आपके एड्रेस पर पहुंच जाएगा और उसके बाद आपको प्री अप्रूव्ड लोन मिल जाएगा, जिसके बाद आप कभी भी कम से कम ब्याज पर लोन ले सकते हैं। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।